इस देश को मजबूत बनाने में जो हमारे लेवर हैं, श्रमिक हैं, जो लोग हातों से मेहनत करते हैं, वो लोगों, उन लोगों का बहुत योगदान होता है और आज लोगडाउन के तहत वो 40 दिन से अपने घरों से दूर, अलग-अलग राज्यों में भूके, प्यासे अन्तिता जाकि उनको वापिस आने के पर्मिशन मिली है, और वो जो रहलों से और ट्रेन से वापिस आ रहे हैं, उसका किराया भी अगर उनसे वसूला जाए, मैं समझता हूँ, यह अशोबनी है, इसके मैं निम्दा करता हूँ, और यह लोग जो वापिस घरा आ रहे हैं, जब विदेशों से चार्टर पेन करकर हम लोगों को ला सकते हैं वापिस हिंदुस्तान, तो फिर यह गरीब मजदूर जो हैं, जो फसे हुए हैं, परिवार छोटे बच्चे हैं, बूरे बुड़े बुजर्ग हैं, उन सब को वापिस लाने के लिए खर्चा के इन सरकार को बहन करना चाहिए, और मैं सोन्य गानी जी का, कॉंगे सद्रक्षा जी का बहुत धन्यवाद करता हूँ, और स्वागत करता हूँ कि इन जो आज स्टैंड लिया है, कि इन लोगों का खर्चा गर सरकार बहन नहीं करेगी, तो कॉंगर्स पार्टी आके इनके पूरा किराया और मैं समझता हूँ, यह स्वागत योग्या है, जो स्टेट्मेंट आज सुन्य जी ने दिया है, और इन लोगों को मुश्किल और चुनौती पूर्ण समय में हम लोग पूरी साहता करने के लिए तैयार है,